हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में वर्ल्ड Geography की बात करते हैं। फर्स्ट पार्ट में आज हम विश्व के महासागर, जल डमरू मध्य, जिसको स्ट्रेट भी बोलते हैं, जल प्रताप के बारे में बात करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। विवर्तन की क्रिया द्वारा पृथ्वी पर सात महाद्वीप स्थित हैं। सात महाद्वीप कौन कौन से हैं? अफ्रीका, एशिया, यूरोप, उत्तर अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, अंटार्कटिका और ऑस्ट्रेलिया। अब एक एक करके अपन थोड़ा समझते हैं कि हर एक महाद्वीप में सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है, सबसे लंबी नदी और सबसे गहरा बिंदु कौन सा है वहाँ पर। जनरली क्वेश्चन इन्हीं से बनता है। तो सबसे पहले अफ्रीका की बात करते हैं। सबसे ऊंचा पर्वत अफ्रीका में किलिमंजारो है, सबसे लंबी नदी नील नदी है और सबसे गहनतम बिंदु जो है वहाँ पर है आसाई झीलें। एशिया की बात करते हैं तो एशिया में सबसे ऊंचा पर्वत माउंट एवरेस्ट है, सबसे लंबी नदी एशिया की यांगसी नदी है और सबसे गहनतम बिंदु जो है वो है डेड सी, जिसको मृत सागर भी बोलते हैं। यूरोप महाद्वीप की बात करते हैं, सबसे ऊंचा पर्वत यूरोप में माउंट एल्ब्रूज है, सबसे लंबी नदी वोल्गा नदी है और सबसे गहनतम बिंदु जो है वो है कैस्पियन सागर। उत्तर अमेरिका की बात करते हैं, सबसे ऊंचा पर्वत उत्तर अमेरिका में माउंट मैकिनले है, सबसे लंबी नदी मिसौरी नदी है, जिसको मिसिसिपी नदी भी बोलते हैं और सबसे गहनतम बिंदु जो है उत्तर अमेरिका का वो है डेथ वैली। दक्षिण अमेरिका की बात करते हैं, सबसे ऊंचा पर्वत दक्षिण अमेरिका में सेलेडो है, सबसे लंबी नदी दक्षिण अमेरिका की अमेजन नदी है, सबसे गहनतम बिंदु जो है वो है पेनिन। ओके फ्रेंड्स, अंटार्कटिका की बात करते हैं तो सबसे ऊंचा पर्वत अंटार्कटिका का मासिफ है, सबसे लंबी नदी अमेजन नदी है और सबसे गहनतम बिंदु जो है वो बेंटल ट्रेंच है। ये बेंटल ट्रेंच जो है ये विश्व का सबसे गहनतम बिंदु है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। ऑस्ट्रेलिया की बात करते हैं तो नोरू जो है, नोरू वो सबसे ऊंचा पर्वत है, मर्रे वहाँ की सबसे लंबी नदी है ऑस्ट्रेलिया की और सबसे गहनतम बिंदु वो है आयर झील। ओके फ्रेंड्स, अब ये बेसिक थोड़ा नॉलेज था महाद्वीप से रिलेटेड। अब हम बात करते हैं विश्व के महासागर की। पृथ्वी पर क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? प्रशांत महासागर है, जिसका सबसे गहरा बिंदु कौन सा है? मेरियाना गर्त है, जिसे चैलेंजिंग गर्त भी बोलते हैं। इसके बाद अटलांटिक सागर, हिंद महासागर, आर्कटिक तथा अंटार्कटिक महासागर का नंबर आता है। इसके बाद अब बात करते हैं अपन जल डमरू मध्य, जिसे स्ट्रेट भी बोलते हैं। अच्छा दोस्तों, जल डमरू मध्य किसे बोलते हैं, इसको समझते हैं। इसका मतलब होता है सागर का मिलना और भूमि का अलग होना। ओके फ्रेंड्स, जहाँ पर दो सागर मिलते हैं और भूमि अलग होती है उसे जल डमरू मध्य या स्ट्रेट बोलते हैं। तो अपन बात करते हैं सबसे पहले बेरिंग स्ट्रेट की।
बेरिंग स्ट्रेट में क्या हुआ? दो सागर मिल रहे हैं और दो भूभाग अलग हो रहे हैं। तो आर्कटिक और बेरिंग सागर दोनों मिल रहे हैं और अलास्का और रूस दोनों अलग हो रहे हैं। जिब्राल्टर जिब्राल्टर जल डमरू मध्य या जिब्राल्टर स्ट्रेट में क्या हो रहा है? भूमध्य सागर और अटलांटिक सागर जो है दोनों मिल रहे हैं और यूरोप और अफ्रीका दोनों अलग हो रहे हैं भूभाग। डोवर जल डमरू मध्य की बात करते हैं तो उत्तरी सागर और अटलांटिक दोनों मिल रहे हैं, ब्रिटेन और फ्रांस दोनों अलग हो रहे हैं। मलक्का स्ट्रेट की बात करते हैं तो जावा सागर और बंगाल की खाड़ी, जावा सागर जिसको अंडमान सागर भी बोलते हैं, ये दोनों मिल रहे हैं और इंडोनेशिया और मलेशिया दोनों अलग हो रहे हैं। फ्लोरिडा की बात करते हैं, फ्लोरिडा जल डमरू मध्य की बात करते हैं तो मैक्सिको की खाड़ी और अटलांटिक दोनों मिल रहे हैं और फ्लोरिडा और वेस्ट इंडीज दोनों की अलग हो रहे हैं भूभाग। पाक स्टेट की बात करते हैं तो बंगाल की खाड़ी और अरब सागर दोनों मिल रहे हैं और भारत और श्रीलंका दोनों अलग हो रहे हैं। दोस्तों ध्यान रखिएगा, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताता हूं आपको मैं। जिब्राल्टर को भूमध्य सागर की कुंजी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। टॉरस जल संधि जो है वो अशफुर्रा सागर और पापू की खाड़ी मिल रहे हैं और न्यूगिना और ऑस्ट्रेलिया अलग हो रहे हैं, वहां पर टॉरस संधि हो रही है। ओके फ्रेंड्स, अब अपन बात करते हैं जल प्रताप की। सबसे ऊंचा जल प्रताप कहाँ पर है? एंजिलो है, सबसे ऊंचा जल प्रताप एंजिलो है, जो कि कहाँ पर है? दक्षिण अमेरिका वेनेजुला में है, ध्यान रखिएगा। और ये एंजिलो जल प्रताप जो है वो केरो नदी पर है, केरो नदी, ध्यान रखिएगा। सबसे बड़ा अगर जल प्रताप की बात करेंगे, ऊंचे की तो बात कर ली अपन ने, बड़े की बात कर लेते हैं, तो विक्टोरिया जलप्रपात है सबसे बड़ा, जो कि कहाँ पर है? ध्यान रखिएगा, जिम्बिया की सीमा पर है। जिम्बाब्वे और जिम्बिया दोनों की सीमा पर ये विक्टोरिया जलप्रपात है और जो कि जैम्बेजी नदी पर स्थित है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। कनाडा व अमेरिका की सीमा पर नियाग्रा जलप्रपात है जो कि सेंट लॉरेंस नदी पर है, ये भी एक आईएमपी पॉइंट है। इस वीडियो में वर्ल्ड Geography पार्ट टू की बात करते हैं, जिसमें झीलें, द्वीप, पठारों और रेगिस्तान का टॉपिक्स अपन कवर करेंगे। झीलों की बात करते हैं तो विश्व की सबसे गहरी झील जो है वो बैकाल झील है, जो कि रूस में स्थित है। विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील जो है वो सुपीरियर झील है, जो कि अमेरिका में स्थित है। विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? कैस्पियन सागर है, जो कि एशिया में स्थित है। विश्व की सबसे लंबी मीठे पानी की झील कौन सी है? टांगानिका झील है। तंजानिया व युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा का काम कौन सी झील करती है? विक्टोरिया झील करती है। ये भी एक आईएमपी पॉइंट होता है।
सबसे ऊंचाई पर स्थित मीठे पानी की झील कौन सी है? टिटिकाका झील है, जो कि दक्षिण अमेरिका में स्थित है। एक मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट हो रहे हैं, सबसे ऊंचाई पर खारे पानी की झील कौन सी है? पेगोंग झील है, पेगोंग झील, जो कि एशिया में स्थित है। अब हम सेकंड टॉपिक द्वीप की बात करते हैं। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप और लैंड कौन सा है? ग्रीनलैंड है, जो कि आर्कटिक महासागर में स्थित है। इसमें एस्किमो जनजाति पाई जाती है। ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन बनता है, एस्किमो जनजाति पाई जाती है। प्रशांत महासागर का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? न्यूगिना है। हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? बोर्निया है, बोर्नियो है, बोर्नियो। विश्व में इंडोनेशिया ऐसा देश है जो सबसे ज़्यादा द्वीपों से मिलकर बना है। ध्यान रखिएगा, इंडोनेशिया ऐसा दे, ऐसा देश है सबसे ज़्यादा वहाँ पर लैंड है। पठारों की बात करते हैं, सबसे बड़ा पठार कौन सा है? ग्रीनलैंड का पठार है, जो कि अंध महासागर के उत्तरी भाग में फैला हुआ है। मेडागास्कर का पठार अफ्रीका में स्थित है और इसे क्या बोला जाता है? मालागासी पठार भी बोलते हैं। अलास्का का पठार का निर्माण यूकन व उसकी सहायक नदियों से हुआ है, इसलिए इसे क्या बोलते हैं? यूकन का पठार भी बोलते हैं अलास्का के पठार को। ईरान का पठार जो है सबसे ऊंचा पठार है, जिसे एशिया माइनर का पठार भी बोलते हैं। ध्यान रखिएगा, ये अपन ने पठारों की बात करी है। अब हम बात करते हैं दोस्तों रेगिस्तान की। विश्व का सबसे गर्म व सबसे बड़ा जो रेगिस्तान है, जो मरुस्थल रेगिस्तान है, वो कौन सा है? सहारा है, जो कि अफ्रीका में स्थित है। यूरोप एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जहां पर कोई भी रेगिस्तान नहीं है। विश्व का सबसे ठंडा मरुस्थल कौन सा है? सबसे ठंडा रेगिस्तान कौन सा है? गोबी मरुस्थल। ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन बनता है, जो कि मंगोलिया व चीन के बीच स्थित है। विश्व का सबसे शीतोष्ण मरुस्थल, शीतोष्ण मरुस्थल कौन सा है? तकलामाकन है, तकलामाकन मरुस्थल है, जो कि चीन में स्थित है। कालाहारी मरुस्थल जो है बोत्सवाना दक्षिण पश्चिम अफ्रीका में स्थित है। थार मरुस्थल भारत पाकिस्तान के बीच स्थित है। अटाकामा चिली में स्थित है। ये सेकेंड ठंडा मरुस्थल है, ध्यान रखिएगा। वर्ल्ड Geography के पार्ट थ्री में नदियाँ, विश्व कृषि, विश्व उद्योग एंड खनिज को अपन ये टॉपिक्स कवर करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में मैं कुछ आईएमपी पॉइंट्स आपको बताऊंगा। बस ये पॉइंट्स को आपको एक एक दो दो बार सुनना है, इन्हीं में से मैक्सिमम क्वेश्चंस निकल के आते हैं। तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। राइन नदी से सबसे ज़्यादा व्यापार होता है यूरोप में, इसलिए इसे विश्व व्यापारिक नदी भी कहते हैं। ध्यान रखिएगा। कर्क रेखा को दो बार काटने वाली नदी कौन सी है? माही नदी, जो कर्क रेखा को दो बार काटती है। भूमध्य रेखा को दो बार काटने वाली नदी कौन सी है? कांगो और जायरे नदी, जो भूमध्य रेखा को दो बार काटती है। मकर मकर रेखा को दो बार काटने वाली नदी कौन सी है? लिम्पोपो नदी है। ध्यान रखिएगा, मकर रेखा को दो बार काटने वाली नदी कौन सी है? लिम्पोपो नदी है। चीन व रूस की सीमा पर आमुर नदी स्थित है।
अब कुछ नदी जो कि कौन से सागर में गिरती हैं, ये जनरली क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ध्यान रखिएगा। नील नदी जो है वो भूमध्य सागर में गिरती हैं। अमेजन नदी जो है वो अटलांटिक महासागर में गिरती हैं। डेन्यूब नदी जो है, जो कि यूरोप की नदी है, ये काला सागर में गिरती हैं। और नीपर नदी जो है ये भी काला सागर में गिरती हैं। डॉन नदी जो है वो अजोव सागर में गिरती हैं। वोल्गा नदी कैस्पियन सागर में गिरती हैं। यांगसी नदी चीन सागर में गिरती हैं। और मिसिसिपी मिसौरी नदी जो है वो मेक्सिको की खाड़ी में गिरती हैं। तो ये नदियों से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। मैक्सिमम क्वेश्चन इन्हीं में से बनता है। नदियों के किनारे कौन से शहर बसे हैं, इसका मैंने एक वीडियो बना रखा है ऑलरेडी, जो चैनल में आपको मिल जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, अब विश्व कृषि की बात करते हैं। जूट, जूट उत्पादक देश कौन सा है सबसे ज़्यादा? बांग्लादेश है। रबर, रबर के मामले में थाईलैंड है। कच्चा रेशम जापान, अंगूर इटली, जैतून Italy, synthetic rubber Akron America, ध्यान रखिएगा। कागज़ सबसे ज़्यादा कनाडा में, कहवा ब्राज़ील में, मांस अर्जेंटीना, चावल सबसे ज़्यादा चीन में, गेहूं सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? चीन में, कपास सबसे ज़्यादा चीन में, चाय चीन, गन्ना ब्राज़ील, मक्का यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका, ध्यान रखिएगा। तिलहन ब्राज़ील, मूंगफली चीन, सोयाबीन संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, तंबाकू चीन, केला जमैका, कॉफ़ी ब्राज़ील, याद रखिएगा ये थोड़ा एमपी पॉइंट है। शराब फ्रांस, ध्यान रखिएगा एक एमपी पॉइंट है। चीन सबसे ज़्यादा मछली पकड़ने वाला देश है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम विश्व उद्योग व खनिज के बारे में बात करते हैं। लोहा सबसे ज़्यादा कहाँ पर होता है? चीन में होता है। तांबा चिली में, कोयला चीन में, थोरियम भारत में होता है, यूरेनियम कजाकिस्तान में, तेल यूएसए में, अभ्रक भारत में, चांदी मैक्सिको में, सोना अफ्रीका में, हीरा अफ्रीका में, जस्ता कनाडा में होता है, बॉक्साइट और सीसा ऑस्ट्रेलिया, सीमेंट उद्योग चीन में, वायुयान उद्योग अमेरिका में, टीन मलेशिया में, मैग्नीज यूक्रेन में और क्रोमियम जो होता है वो सबसे ज़्यादा अफ्रीका में होता है। तो दोस्तों ये नदियाँ, विश्व कृषि और विश्व उद्योग एवं खनिज के बारे में कुछ आईएमपी पॉइंट्स थे। आप बस इनको दो से तीन बार रिवाइज करना, आपको ये हमेशा के लिए याद हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.